आखिर भगवान शिव अपने शरीर पर जले हुए मुर्दों की राख क्यों लगाते हैं? शिव पुराण के अनुसार एक साधु था जो कि तपस्या करके बहुत ही शक्तिशाली बन चुका था। वह हमेशा फल फूल ही खाया करता था, इसीलिए उसका नाम परमानंद पड़ा। एक बार वो अपनी कुटिया की मरम्मत करने के लिए लकड़ी काटने के लिए गया कि तभी उसकी उंगली पे चोट लगने के कारण उसकी उंगली कट गई। लेकिन साधु ने देखा कि उसकी उंगली से खून नहीं बल्कि फलों का रस निकल रहा है, जिससे कि वह बहुत ही ज्यादा घमंड में आ जाता है और वह अपने आप को दुनिया का सबसे पवित्र इंसान समझने लगा। और उस ऋषि का घमंड तोड़ने के लिए भगवान शिव एक ऋषि का रूप लेते हैं और वह उससे पूछता है कि आखिर तुम इतने खुश क्यों हो? साधु ने सारी वजहें बता दी, जिसे देख भगवान शिव कहते हैं ये पौधों का रस ही तो है। आखिरी में पेड़ पौधे भी जलकर राख ही बन जाते हैं, जिसके तुरंत बाद भगवान शिव अपना हाथ काटते हैं जिसमें से राख निकलती है। साधु को अपनी अज्ञानता का एहसास हुआ और इसीलिए भगवान शिव की आरती भी मुर्दों से जली राख से होती है, यानी भस्म से होती है।